तुम्हें पता भी है तुमने कितना अच्छा मौका हाथ से जाने दिया।
हाँ मुझे पता है, लेकिन मैं क्या करता जब लोग फंसे हुए थे। मुझे लगा कि उनकी मदद करना ज़्यादा ज़रूरी है तो मैं वही करने लगा। सिमरन, तुम्हें नाराज़ होने की ज़रूरत नहीं है। जब इस बार नागराज फिर से आएगा तो मैं इस बार पक्का उसको शूट करूँगा।
तुम्हें उसको शूट नहीं करना है, वो तो मैं भी अच्छे से कर सकती हूँ। मैं तो बस ये चाहती थी कि तुम मेरा और नागराज का एक साथ फ़ोटो निकालो, जिसे देखकर हमारा बॉस बहुत खुश हो जाएगा।
तुम बड़ी चालाक हो, अपना फ़ोटो नागराज के साथ निकलवा कर बॉस को ये जताना चाहती हो कि तुमने ही नागराज से बात की, मेरा तो जैसा कुछ था ही नहीं।
अरे नहीं विराज, ऐसा नहीं है। खैर छोड़ो, अब हमें ऑफ़िस चलना चाहिए। इस सनसनी खबर को बॉस तक पहुँचा देते हैं। दोनों ऑफ़िस जाते हैं। उन्हें देखकर बॉस बोला
आओ आओ विराज और सिमरन, क्या तुम नागराज की खबर लेकर आए हो?
हाँ सर, हम नागराज की खबर लेकर आए हैं। हमने देखा कि नागराज ने कैसे आग लगी हुई बिल्डिंग से लोगों को बाहर निकाला और मैंने उसका वीडियो भी बनाया है।
बहुत अच्छा किया। तो क्या तुमने नागराज का इंटरव्यू लिया सिमरन?
नहीं, वो मैं नहीं कर पाई। नागराज इतनी जल्दी में था कि वो किसी और काम के लिए चला गया।
अगर तुम इंटरव्यू ले लेती तो कितना अच्छा होता, लेकिन कोई बात नहीं, मुझे तुम पर भरोसा है, तुम अगली बार ये काम ज़रूर पूरा करोगी और जैसे ही तुम नागराज का इंटरव्यू ले लोगी तो मैं तुम्हारा प्रमोशन भी कर दूँगा। सिर्फ़ सिमरन का ही प्रमोशन होगा या मेरा भी प्रमोशन किया जाएगा?
बॉस हंसता हुआ बोला,
हाँ हाँ विराज, तुम दोनों का साथ में प्रमोशन किया जाएगा।
सिमरन सोचने लगी, प्रमोशन तो दूर की बात है, ये पहले कुछ कर ही ले, टाइम आने पर तो इसको गायब ही होना होता है।
तुमने कुछ कहा सिमरन?
नहीं नहीं, मैं तुम्हें क्या कहूँगी? मैं ही क्या तुम्हें तो ऑफ़िस का कोई भी कुछ नहीं कह सकता।
हाँ ये बात तो है।
सिमरन नागराज के उस वीडियो से एक न्यूज़ तैयार करती है। ऑफ़िस वाले व्यक्ति उनसे बात करते हैं।
अरे सिमरन, तुमने तो फिर से नागराज को देखा है। पता नहीं हमें कब देखने को मिलेगा नागराज। हम तो चाहते हैं कि वो हमसे बात करे, हमें बताए कि वो इस दुनिया में कैसे आया है।
सिमरन खुद की बढ़ाई करने के लिए बोली, अरे तुम सब लोग उसकी चिंता मत करो, मैं उसे अपना दोस्त बना लूँगी और फिर हम सब बैठकर बातचीत करेंगे, उसके साथ बैठकर कॉफ़ी पियेंगे।
क्या नागराज भी कॉफ़ी पीता है?
वो हम लोगों के जैसा ही तो है, जब हम भी पीते हैं तो वो भी कॉफ़ी ज़रूर पीता होगा। सब हंसने लगते हैं। शाम होने पर सिमरन अपने घर चली जाती है और घर में बैठकर सोचती है, आखिर नागराज से कैसे बातचीत होगी? वो तो आता है, अपना काम खत्म करता है और चला जाता है। लोगों से कुछ बोलता ही नहीं है। पता नहीं किस दुनिया से आया होगा ये नागराज। मुझे विराज से फ़ोन करके पूछना चाहिए कि क्या उसे कोई बात पता चली है कि जिससे नागराज के बारे में पता चल सके। सिमरन विराज को फ़ोन करती है। हेलो विराज, कैसे हो तुम?
मैं सही हूँ, तुम बताओ।
क्या तुम्हें कुछ पता चला है कि नागराज तक कैसे पहुँचा जाए?
नहीं नहीं, मुझे अभी तक तो कुछ नहीं पता चला।
विराज पास में एक मेला लगा हुआ है, क्या हम दोनों वहाँ पर घूम कर आए?
नहीं, मुझे बहुत थकान हो रही है। वैसे भी दिन भर इतना काम किया है कि मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ।
तुम जाना है तो तुम चली जाओ, अब मैं तो कहीं पर नहीं जाऊँगा।
विराज चलो भी, मेरा बहुत मन है मेले में घूमने का। सिमरन की बात सुनकर विराज बोला।
चलो ठीक है, जब तुम जिद ही कर रही हो तो मैं भी तुम्हें लेने आता हूँ। हम दोनों मिलकर मेले में चलते हैं।
उसके बाद विराज सिमरन के घर जाता है।
अरे सिमरन, तुमने तो कहा था कि तुम मेले में चलने के लिए तैयार हो, लेकिन तुम तो अभी तक आराम से बैठी हो।
मैं तो तैयार हूँ, मेले में चलने के लिए क्या अच्छे कपड़े पहनना जरूरी होता है? मैं इन्हीं कपड़ों में मेले में चलूंगी।
आजकल लड़कियों का भी कुछ समझ में नहीं आता। खैर चलो दोनों चलते हैं मेले में।
मेले में सब कुछ सही चल रहा था। बच्चे झूला झूल रहे थे, बड़े बड़े झूले और खाने पीने की दुकान लगी हुई थी। अचानक सब बच्चे बेहोश होकर गिरने लगते हैं। चारों तरफ हाहाकार मच जाता है।
मेरे बच्चे को बचाओ, पता नहीं इसे क्या हो गया, ये बेहोश होकर अचानक से धरती पर गिर गया।
एक एक करके सारे बच्चे गिरने लगे। ये देखकर विराज भी अचंभित था कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। सिमरन विराज को बोली, विराज ये सब क्या हो रहा है? सारे बच्चे अचानक बेहोश क्यों होने लगे हैं? क्या तुमको कुछ समझ में आ रहा है? सिमरन अपने चारों तरफ देखती है। विराज तो वहां पर था ही नहीं। तभी एक बड़े झूले के ऊपर नागराज खड़ा हुआ मेले के मैदान में देख रहा था। नागराज ने देखा कि एक दुकान वाला जो आइसक्रीम बच्चों को खिला रहा है उसमें जहर मिला हुआ है। ये देखकर नागराज सांपों की रस्सी से लटकता हुआ आइसक्रीम वाले के पास पहुंचा और बोला,
तुमने अपनी आइसक्रीम में जहर मिलाया हुआ है, जिस वजह से सब बच्चे तुम्हारे आइसक्रीम खाकर बेहोश हो गए हैं। ये क्या कह रहे हो? मैं भला जहर क्यों मिलाऊंगा? मुझे अपनी रोजी रोटी थोड़ी ना बंद करनी है। मैंने ऐसा नहीं किया। अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो फिर तुम्हारे आइसक्रीम के अंदर जहर किसने मिलाया?
नागराज अपनी दिव्य दृष्टि से देखकर बोला,
मुझे ऐसा लग रहा है कि गोंडा ने फिर कोई शैतानी शक्ति भेजी है जिसने ये सब किया है। नागराज, तूने सही पहचाना। इन आइसक्रीम में जहर मैंने ही मिलाया था। मैं तुझे ढूंढ रहा था, लेकिन तू मुझे दिखाई ही नहीं दिया। इसलिए मैंने सोचा कि तू तो लोगों की रक्षा करने के लिए जरूर आएगा और मैंने आइसक्रीम में जहर मिला दिया। अब तू इन सब बच्चों को कैसे बचाएगा? खुद को इस जनता का मसीहा कहने वाला नागराज अब इन सब की रक्षा आखिर कैसे करेगा? क्योंकि मेरे जहर को काटना किसी के बस की बात नहीं है। <laughs> ये तेरी भूल है कि तेरे जहर को काट पाना किसी के बस की बात नहीं है। तुझ जैसे हमेशा यही सोचते हैं कि तुमसे बड़ा शक्तिशाली और कोई नहीं है। इन बच्चों को तो मैं बाद में बचा लूंगा, पहले मैं तुझे इस दुनिया से ऊपर भेज दूं ताकि तू इस तरह की घिनौनी हरकतें दोबारा ना कर सके। तूने महाराज गोंडा को हराकर ये सोच लिया कि तुझसे शक्तिशाली कोई नहीं है, लेकिन याद रख, मुझे गोंडा ने बहुत शक्तियां देकर तुझे मारने के लिए भेजा है। मेरा नाम विषधर है और ये विषधर नाम मुझे ऐसे ही नहीं मिला। मेरे अंदर समाहित ऐसा विष है जो क्षण भर में ही पूरी पृथ्वी लोक को नष्ट कर सकता है। अब तू देख मेरे विष से कैसे बचेगा।
ऐसा बोलकर विषधर अपने सर पर लटक रहे सारे सांपों को इकट्ठा करता है और उनके मुख से एक विषैली गैस छोड़ता है, जिसके प्रभाव से आसपास के लोग बेहोश होकर गिर जाते हैं। नागराज का भी दम घुटने लगता है।
हाँ, ये तो सच में बहुत विषैले विष की फुंकार है। इसने तो मेरा दम भी घोट दिया। फिर इन साधारण इंसानों का तो क्या ही होगा। इसे तो जल्दी से जल्दी खत्म करना होगा, वरना ये तो समस्त मानव जाति को अपने विष से मार देगा। इसके लिए मुझे क्या करना होगा? क्या मेरा विष इसको काट
नागराज अपने सर के ऊपर बने हुए नाग के मुख से चारों तरफ़ फैले विष को अपने अंदर समाहित करने लगता है, जिसके प्रभाव से नागराज का पूरा शरीर नीला पड़ जाता है। ये देखकर विषधर बोला,
तूने मेरे विष को अपने अंदर समा तो लिया, लेकिन तू इसे सहन नहीं कर पाएगा। तूने अपनी मौत को खुद ही बुलावा दिया है।
नागराज को चक्कर आने लगे।
ये विष तो सच में मेरे सांस लेने की क्रिया को प्रभावित कर रहा है। इससे बचने के लिए तो मुझे पानी के अंदर जाना होगा। हाँ, लेकिन अगर मैंने विषधर यहाँ पर छोड़ दिया तो ये लोगों को बहुत नुकसान पहुंचाएगा। मुझे इसे भी अपने साथ लेकर चलना होगा। हाँ।
नागराज अपने हाथ से नागों की रस्सी छोड़ता है और विषधर को बांधकर बहुत तेज़ी से समुद्र की तरफ़ दौड़ता है। विषधर को पकड़कर नागराज समुद्र के अंदर ले जाता है। पानी के अंदर जाते ही विषधर के विष का प्रभाव कम होने लगता है।
नागराज, तू जो कर रहा है ये तुझे बचा नहीं सकता। मेरा विष पानी से बिल्कुल भी कम नहीं होगा। ये तुझे लगता है कि तेरे विष को कम नहीं किया जा सकता, लेकिन तू अभी नागराज की शक्ति से परिचित ही नहीं है। ये तुमने कैसे किया? मेरे विष की तो कोई काट ही नहीं थी। तुमने मेरे विष को इतनी सरलता से काबू में कर लिया। अभी तो मैंने इसको काबू में किया है, अब मैं तुझे काबू में करूँगा। मुझ पर काबू कर पाना इतना भी आसान नहीं होगा।
विषधर अपने बालों वाले नागों का आकार बढ़ा लेता है और चारों तरफ़ से नागराज को घेर लेता है। विषधर के नाग नागराज को डसने लगते हैं।
तेरे इन सांपों से निपटना मुझे बहुत अच्छे तरीके से आता है।
नागराज उन सांपों को इधर उधर घुमाकर उन्हें आपस में उलझा देता है और सारे सांप उलझकर एक जगह पर गिर जाते हैं। ये देखकर नागराज बोला,
तेरे नाग शक्तिशाली तो ज़रूर है, लेकिन इनमें दिमाग तो बिल्कुल तेरे जैसा ही है। देख आपस में कैसे उलझे पड़े हैं।
फिर नागराज अपने हाथों से नागों की रस्सी विषधर के गले में बाँध देता है और उसका गला घुटने लगता है। विषधर खुद का गला घुटते देख नागराज को एक बहुत तेज लात मारता है, जिससे नागराज बहुत दूर जाकर गिरता है। नागराज के सांप विषधर के गले को छोड़ देते हैं। फिर विषधर और नागराज दोनों में लड़ाई होती है।
इसको लड़ाई में हरा पाना आसान नहीं है, मुझे कुछ और सोचना पड़ेगा।
नागराज पानी से निकलकर आसमान की तरफ़ आता है। विषधर भी उसका पीछा करते करते आसमान में आ जाता है।
विषधर, मैं तुझे अंतिम चेतावनी देता हूँ, इस लोक को छोड़कर वापस लौट जा, वरना तू अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठेगा।
मुझे तू बहुत बड़ा डरपोक लग रहा है, तभी ऐसी बातें कर रहा है। मैं तुझे मारने के लिए यहाँ पर आया हूँ, यहाँ से जाने के लिए नहीं आया। तेरी जीवन लीला समाप्त करके मैं गोंडा के पास जाकर उन्हें ये शुभ संदेश दूंगा कि उनके सबसे बड़े शत्रु नागराज को मैंने मार दिया है।
विषधर फिर से एक विष भरी पुंकार छोड़ता है। नागराज विषधर के सारे विष को इकट्ठा करके उस विष को और शक्तिशाली कर उसके ऊपर ही छोड़ता है, जिससे विषधर का दम घुटने लगता है।
नागराज, तू बड़ा चालाक है, तूने मेरी शक्ति का इस्तेमाल मुझ पर ही किया, लेकिन याद रख, ये मुझे नहीं मार सकती। मुझे भी पता है कि तेरी शक्ति तुझे मार तो नहीं सकती, लेकिन तुझे कुछ देर के लिए विचलित जरूर कर सकती है और मेरे लिए इतना समय पर्याप्त होगा।
ऐसा बोलकर नागराज नागों से विषधर को बांधता है और ऊपर आसमान की तरफ लेकर जाता है। उसे गोल गोल घुमाकर पूरे बल से सूरज की तरफ फेंकता है। विषधर सूरज की तरफ बढ़ने लगता है, लेकिन जैसे जैसे नजदीक जाने लगता है उसका शरीर सूरज की तपन से जलने लगता है।
नागराज, ये तूने क्या किया? तू तो मुझे जिंदा जलाने की कोशिश कर रहा है। नहीं, मैं ऐसे नहीं मर सकता।
इतना वेग होने के कारण विषधर कुछ नहीं कर पाया और सूरज के समीप जाकर जलकर राख में बदल गया। उसकी राख इधर उधर फैलकर खत्म हो गई।
एक राक्षस और खत्म हुआ।
विषधर की मृत्यु का पता गोंडा को लगता है। वो गुस्से में तिल मिलाकर बोलता है,
नहीं नागराज, तुम ऐसा नहीं कर सकते। विषधर मेरा सबसे शक्तिशाली शस्त्र था, जिसको तूने काट डाला। कोई बात नहीं, मेरे पास इससे भी शक्तिशाली शस्त्र है, जिनकी काट तेरे पास तो क्या, तेरे गुरु के पास भी नहीं होगी। तुझे इस धरती से मैं मारकर ही रहूंगा।
नागराज वापस आकर बेहोश पड़े बच्चों का सारा विष अपनी शक्ति से अपने अंदर समा लेता है। सब बच्चे होश में आ जाते हैं। नागराज विषधर से सब बच्चों को बचा तो लेता है, लेकिन क्या सिमरन नागराज से बात कर पाएगी? और गोंडा अब किसको भेजेगा अपना बदला लेने के लिए? जानने के लिए जुड़े रहिए हमारी कहानी।